नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का RP technical study YouTube channel में। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में अपन बात करेंगे टेक्नीकल हेल्पर का previous year question paper, जो कि 23 अगस्त 2018 को हुआ था 2nd shift में। फर्स्ट शिफ्ट का पहले ही कर चुके हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर अभी तक नहीं देखे हो तो उसको भी देख लेना। तो चलिए शुरू करते हैं। और दोस्तों आपको बता दूं कि इस पेपर को हम टेस्ट के माध्यम से देखेंगे। किसके माध्यम से देखेंगे? टेस्ट के माध्यम से। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, किरचॉफ के वोल्टेज नियम के अनुसार नेटवर्क के किसी भी बंद लूप में आई इंटू are गिरावट और ईएमएफ का बीजगणितीय योग सदैव क्या होगा? धारा व प्रतिरोध गिरावट और ईएमएफ का बीजगणितीय योग सदैव क्या होगा? ऑप्शन दे रखा शून्य, धनात्मक, ऋणात्मक बैटरी के ईएमएफ द्वारा निर्धारित होगा या एक। तो दोस्तों इसका कमेंट करके आपको भी आंसर बताना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शून्य। क्या होगा? शून्य। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, वोल्टेज डैश के लिए धारा की परिवर्तन दर के अनुपातिक होता है। किसके अनुपातिक होता है? प्रतिरोधक, संधारित्र, प्रेरित्र या बी व सी दोनों या ट्रांजिस्टर। तो आपको कमेंट बॉक्स में टाइप करके बताना है इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर हो जाएगा प्रेरित्र। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number C. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि 10 वोल्टेज बैटरी 30 ओम, 5 ओम, 10 ओम और 20 ओम के समानांतर प्रतिरोधकों के साथ जुड़ी है तो 5 ओम प्रतिरोधक का वोल्टेज क्या होगा? 5 ओम प्रतिरोधक का वोल्टेज कितना होगा यह बताना है। तो दोस्तों समानांतर में क्या होता है कि सभी में वोल्टेज समान होता है। क्या होता है? समान होता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 10 वोल्टेज। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, श्रेणी संयोजन के लिए तुल्यांकी प्रतिरोध क्या होगा? ऑप्शन के आधार पर आंसर बताना है। ऑप्शन ए दे रखा है सबसे अधिक प्रतिरोध से कम होगा। ऑप्शन बी दे रखा है सबसे अधिक प्रतिरोध से अधिक होगा। ऑप्शन सी दे रखा है सबसे कम प्रतिरोध से कम होगा। डी दे रखा है सबसे कम प्रतिरोध के बराबर होगा। ई दे रखा है सबसे अधिक प्रतिरोध के बराबर होगा। तो इन ऑप्शनों में से कौन सा करेक्ट आंसर होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सबसे अधिक प्रतिरोध से अधिक होगा। श्रेणी संयोजन के लिए तुल्यांकी प्रतिरोध क्या होगा? सबसे अधिक प्रतिरोध से अधिक होगा। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन दे रखा है, लीड एसिड सेल की धारिता किस पर निर्भर नहीं करती? लीड एसिड सेल होता है उसकी धारिता किस पर निर्भर नहीं करती है? ऑप्शन ए दे रखा है इलेक्ट्रोलाइट के विशेष गुरुता ऊपर है, बी दे रखा है डिस्चार्ज की दर पर है, सी दे रखा है तापमान पर, डी दे रखा है प्लेट्स के क्षेत्रफल पर, ई दे रखा है इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा इनमें से कोई नहीं। किस पर निर्भर नहीं करती है? किसी पर नहीं करती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है संवाहक में प्रवाहित धारा किसके समानुपाती होती है? चालक में धा, प्रवाहित धारा होती है वह किसके समानुपाती होती है? ऑप्शन ए दे रखा है अपवाह वेग, अपवाह वेग का वर्ग, अपवाह वेग का घन, या अपवाह वेग की चौथी घात, या अपवाह वेग का वर्गमूल। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अपवाह वेग। क्या होगा? किसके समानुपाती होगी प्रवाहित धारा? अपवाह वेग। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है संवाहक की लंबाई और अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल क्रमशः होने पर संवाहक की विद्युत प्रतिरोधकता इसके बराबर, इसके प्रतिरोध के बराबर होती है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए दे रखा है एक मीटर और एक सेंटीमीटर स्क्वायर, बी दे रखा है एक मीटर और एक मीटर स्क्वायर, सी दे रखा है एक मीटर और दो मीटर स्क्वायर, डी दे रखा है एक मीटर और दो सेंटीमीटर स्क्वायर, ई दे रखा है एक सेंटीमीटर और दो सेंटीमीटर स्क्वायर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एक मीटर और एक मीटर स्क्वायर होने पर संवाहक की विद्युत प्रतिरोधकता इसके बराबर, इसके प्रतिरोध के बराबर होगी। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? लंबाई तो होगी एक मीटर चालक की और अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कितना होगा? एक मीटर स्क्वायर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा जर्मेनियम की विद्युत प्रतिरोधकता लगभग कितनी होती है? जर्मेनियम होता है उसकी विद्युत प्रतिरोधकता लगभग कितनी होती है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, शून्य पॉइंट छियालीस ओम मीटर। कितनी होती है? शून्य पॉइंट छियालीस ओम मीटर। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है रजत रंग से लेपित कार्बन प्रतिरोधक की सहायता कितनी है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्लस माइनस दस प्रतिशत। कितनी होती है सहनशीलता? प्लस माइनस दस प्रतिशत। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है एक खुले परिपथ के सेल के दो सिरों के मध्य के विभवांतर को सेल का क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए दे रखा है ईएमएफ, बी दे रखा है टर्मिनल वोल्टेज, सी दे रखा है चार्ज, डी दे रखा है शक्ति, ई दे रखा है चालकता। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ईएमएफ। क्या कहा जाता है विभवांतर को, को सेलों का?
ईएमएफ। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, यदि समान पदार्थ और लंबाई के दोनों तारों को प्रतिरोधकता क्रमशः पाँच ओम और बीस ओम है तो दोनों तारों की त्रिज्या का अनुपात क्या होगा? तो दोनों तारों की त्रिज्या का अनुपात बताना है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दो अनुपात एक। करेक्ट आंसर क्या होगा? दो अनुपात एक। अगला दोस्तों अगला क्वेश्चन है, यदि 120 वोल्टेज पर चलने वाले टोस्टर का प्रतिरोध 60 ओम है तो इसकी शक्ति कितनी होगी? पावर ज्ञात करनी है, शक्ति ज्ञात करना है, तो शक्ति ज्ञात करके बताइए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो शक्ति ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या होगा? P बराबर V का स्क्वायर बटे आर। We, we कितना दे रखा है? 120, तो 120 का स्क्वायर बटे प्रतिरोध कितना दे रखा है? 60। 60 दो बार कट जाएगा 120 में, तो कितना आ जाएगा? दो सौ, एक सौ बीस व दो को गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा? जीरो का जीरो, दो दूना चार, दो एकम दो, दो सौ चालीस वाट। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 240 वाट। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, निम्न में से किस प्रकाश प्रणाली को नीचे प्रदत्त चिन्ह द्वारा सूचित किया जाता है? इनमें से किसको सूचित किया गया है? नियन दीप द्वारा, दोलक दीप द्वारा, जेनोन फ्लैश दीप द्वारा, फ्लैश बल्ब द्वारा या विसर्जन दीप द्वारा। तो यह, यह सिंबल किसका है? इनमें से किसका सिंबल है? ऑप्शनों के आधार पर बताना है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, नयन दीप का। करेक्ट आंसर क्या होगा? नियॉन दीप का। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा, आरंभ में वोल्टेज वृद्धि प्राप्त करने के लिए प्रदीप्ति ट्यूबलाइट के किस घटक का इस्तेमाल किया जाता है? ट्यूब का, चौक का, फिलामेंट का, कैपेसिटर का या स्टार्टर का? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चौक का। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा, चित्र में प्रदर्शित परिपथ का शक्ति गुणांक कितना है? इसका शक्ति गुणांक ज्ञात करना है, पावर फैक्टर ज्ञात करना है। तो पावर फैक्टर ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या होगा?
दोस्तों अगला क्वेश्चन है, भारत में 200 वोल्टेज के घरेलू एसी मुख्य आपूर्ति वोल्टेज की मानक आवृत्ति कितनी होती है? भारत में 230 वोल्टेज के घरेलू एसी मुख्य आपूर्ति वोल्टेज की आवृत्ति कितनी होती है? 25 हर्ट्ज, 50 हर्ट्ज, 100 हर्ट्ज, 500 हर्ट्ज या 1000 हर्ट्ज? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 50 हर्ट्ज। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number B. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, शून्य वाट का लैंप कितनी खपत करता है? कोई शक्ति नहीं, लगभग पाँच से सात वाट, लगभग पंद्रह वाट या लगभग चालीस वाट या लगभग सौ वाट। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लगभग पाँच से सात वाट बिजली खपत करता है शून्य वाट का लैंप। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक शुद्ध अर्धचालक में अशुद्धताएं संकलित की जाने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए दे रखा है प्रसारण, बी दे रखा है डोपन, सी दे रखा है अपवाह, डी दे रखा है मिश्रण, ई दे रखा है सम्मिश्रण। तो इसको क्या कहा जाता है? शुद्ध अर्धचालक में अशुद्धियां संकलित कर की जाने की प्रक्रिया को। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, डोपन। उन्हें क्या कहा जाता है? डोपन। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किसी पीएन जंक्शन डायोड के लिए स्पेस चार्ज क्षेत्र की मोटाई इसके तरंग दैर्ध्य के किस क्रम में होती है? दस की पावर माइनस चार सेंटीमीटर, दस की पावर माइनस दो सेंटीमीटर, दस, दस सेंटीमीटर, डी दे रखा है दस की पावर दो सेंटीमीटर, ई दे रखा है दस की पावर चार सेंटीमीटर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दस की पावर माइनस चार सेंटीमीटर। करेक्ट आंसर क्या होगा? दस की पावर माइनस चार सेंटीमीटर। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, दिया गया प्रतीक निम्न में से किस डायोड को दर्शाता है? यहाँ डायोड का प्रतीक सिंबल दे रखा है, तो यह किसको दर्शाता है? वैरेक्टर डायोड को, स्कॉटकी डायोड को, जीनर डायोड को, टनल डायोड या फोटो डायोड को। तो किस डायोड को दर्शाता है यह प्रतीक, किसको दर्शाता है? फटाफट से बताना है सभी को, फटाफट से कमेंट करके आंसर बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा स्कॉटकी डायोड को। करेक्ट आंसर क्या होगा? Option number B. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक डायोड किसके समान होता है? दो गेट के ट्राइक के समान, बी दे रखा है डायोड और दो अवरोधक के समान, सी दे रखा है एस सी आर युग्म के समान, डी दे रखा है चार परतों के एस सी आर युग्म के समान, ई दे रखा है छह परतों के एस सी आर युग्म के समान। तो एक डायोड डायोड किसके समान होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चार परतों के एस सी आर के युग्म के समान होता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। अगला तो दोस्तों अगला क्वेश्चन है, किसी जर्मेनियम डायोड के रिवर्स करंट किस क्रम में होता है? रिवर्स करंट किस क्रम में होता है? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा माइक्रो एम्पियर में। किसमें होता है? माइक्रो एम्पियर में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, गोई तार किस लिए लगा होता है? गोई तार होता है वह किसके लिए लगा होता है? ऑप्शन ए दे रखा है सर्ज के विरुद्ध सुरक्षा उपलब्ध कराने के लिए, ऑप्शन बी दे रखा है आपातकालीन अर्थ रूट उपलब्ध कराने के लिए, ऑप्शन सी दे रखा है पोल को सहायता देने के लिए, डी दे रखा है ए और बी दोनों के लिए, ई दे रखा है प्रतिरोध प्रदान करने के लिए। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, पोल को सहायता देने के लिए गोई तार का उपयोग किया जाता है। गोई तार किसके लिए लगा होता है? पोल को सहायता देने के लिए। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एक गोई तार एक लाइन पोल और एक स्टब पोल के बीच में स्थापित है जिस पर कोई ऊर्जाकृत उपकरण नहीं है, उसे क्या कहते हैं? आर्म गोई, स्टब गोई, हेड गोई, पुश गोई, एंकर गोई। तो उसे क्या कहा जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से कमेंट करके बताइए। तो दोस्तों उसे कहा जाता है स्टब गोई। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, जूल्स का हीटिंग प्रभाव किस पर अवांछित होता है? इलेक्ट्रिक आयरन पर, इलेक्ट्रिक टोस्टर पर, डायनामोस पर, ट्रांसफार्मर पर या सी और डी दोनों पर। कि, तो किस पर अवांछित होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी और डी दोनों पर, अर्थात डायनामोस पर व ट्रांसफार्मर दोनों पर अवांछित होता है। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? Option number C, sorry E. अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, दो असमान धातुओं के किसी सर्किट से जब इलेक्ट्रिक करंट गुजरता है तो एक जंक्शन पर ऊर्जा सॉरी ऊष्मा उत्पन्न होती है और दूसरे जंक्शन पर अवशोषित होती है। इस प्रभाव को क्या कहा जाता है? दो असमान धातुओं के किसी सर्किट से जब इलेक्ट्रिक करंट गुजरता है तो एक जंक्शन पर ऊष्मा उत्पन्न होती है और दूसरे जंक्शन पर अवशोषित होती है, तो इस प्रभाव को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए दे रखा सीबेक प्रभाव, पेल्टियर प्रभाव, थॉम्सन प्रभाव, जूल्स का हीटिंग प्रभाव या लोरेंज प्रभाव। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, पेल्टियर प्रभाव। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन है, निम्न उपकरणों में से क्या हिस्टेरिसिस और एडी करंट त्रुटि से मुक्त होता है? इनमें से क्या है? ऑप्शन ए दे रखा पीएमएमसी उपकरण, ऑप्शन बी दे रखा डायनामोमीटर प्रकार के उपकरण, ऑप्शन सी दे रखा इलेक्ट्रोस्टैटिक उपकरण, डी दे रखा चलायमान लोह उपकरण, ई दे रखा इन सब। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इलेक्ट्रोस्टैटिक उपकरण हिस्टेरेसिस और एडी करंट त्रुटि से मुक्त होते हैं। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किसी आदर्श एमीटर का प्रतिरोध होता है शून्य, अपरिमित, अधिकतम, बहुत कम या लोड प्रतिरोध के समान। तो एक आदर्श एमीटर होता है उसका प्रतिरोध क्या होता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा शून्य होता है। क्या होता है? शून्य होता है, जीरो होता है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, किसी सूचक उपकरण के अस्थिर टॉर्क से घर्षण टॉर्क का अनुपात इसके माप का होता है, किसके माप का होता है? शुद्धता, विश्वसनीयता, संवेदनशीलता, चयनशीलता या रेजोल्यूशन। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, विश्वसनीयता। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किसी मेगर में नियंत्रणात्मक टॉर्क के द्वारा उत्पन्न कराया जाता है, किसके द्वारा उत्पन्न सॉरी उपलब्ध कराया जाता है? ऑप्शन ए दे रखा है स्प्रिंग, गुरुत्वाकर्षण, क्वायल, एडी करंट, सी और डी दोनों। तो किसी भी मेगर में नियंत्रणात्मक टॉर्क किसके द्वारा उपलब्ध कराया जाता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्वाइल के द्वारा उपलब्ध कराया जाता है। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किसी सर्किट ब्रेकर के लिए सक्रिय संपर्क किसके बने होते हैं? स्टेनलेस स्टील के, हार्ड प्रेस्ड कार्बन के, पोर्सलिन के, तांबा टंगस्टन मिश्र धातु के या आयरन के। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तांबा टंगस्टन मिश्र धातु के। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, किसी इंडक्शन मोटर में टूथ या स्लॉट्स हार्मोनिक्स किस कारण होता है, किसके कारण होता है? ऑप्शन ए दे रखा है वायु स्थान विमुक्ता में उतार चढ़ाव, बी दे रखा है लीकेज फ्लक्स, सी दे रखा है इनपुट वोल्टेज की गैर साइनोसोइडल प्रकृति, डी दे रखा है रोटर स्लॉट्स में स्क्यूइंग, ई दे रखा है सी और डी दोनों। तो कौन सा करेक्ट आंसर होगा?
इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, वायु स्थान विमुखता में उतार चढ़ाव के कारण होता है। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, यदि किसी इंडक्शन मोटर में एक चुंबकीय क्षेत्र की सिंक्रोनस गति 250 आरपीएम है और रोटर की गति 200 आरपीएम है तो स्लिप का प्रतिशत कितना होगा? स्लिप का प्रतिशत ज्ञात करना है। तो दोस्तों स्लिप ज्ञात करने का फॉर्मूला क्या होगा? सिंक्रोनस गति माइनस रोटर गति, सिंक्रोनस गति माइनस रोटर गति बटे सिंक्रोनस गति गुणा 100। क्या होगा? सिंक्रोनस गति माइनस रोटर गति बटे सिंक्रोनस गति गुणा 100। तो सिंक्रोनस गति कितनी दे रखी है? 250 आरपीएम माइनस रोटर गति कितनी दे रखी है? 200 आरपीएम बटे सिंक्रोनस गति कितनी है? 250 आरपीएम, 250 गुणा 100। तो जब 250 में से 200 निकालेंगे तो कितना आ जाएगा? 50 बटे नीचे कितना है? 250 गुणा 100। एक जीरो से एक जीरो कैंसिल हो जाएगा, 25 दूना 50, दो बार कट जाएगा, 10 को 2 से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा? 20। तो 20%। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? 20%। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। एक बार दोबारा से कर लेते हैं। रोटर गति कितनी दे रखी है? 200 आरपीएम और सिंक्रोनस गति कितनी दे रखी है? 250 आरपीएम। तो 250 माइनस 200 बटे सिंक्रोनस गति कितनी है? 250 गुण प्रतिशत में ज्ञात करने के लिए क्या करेंगे? 100 से गुणा। तो 250 में से 200 माइनस करेंगे तो कितना जाएगा? 50 बटे 250 गुणा 100। जीरो से जीरो कैंसिल हो जाएगा, 25 दूना 50, दो को जब 10 से गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा? 20। तो कितना आ जाएगा? 20%। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है स्टार डेल्टा स्टार्टर की वाइंडिंग प्रारंभ होते समय और गति करते समय किस कनेक्शन में जुड़ी होती है? ऑप्शन ए दे रखा है स्टार और डेल्टा में, ऑप्शन बी दे रखा है डेल्टा और डेल्टा में, सी दे रखा है स्टार और स्टार में, डी दे रखा है डेल्टा और स्टार में, ई दे रखा है या तो ए या डी। तो करेक्ट आंसर कौन सा होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये, स्टार और डेल्टा में, डेल्टा कनेक्शन में जुड़ी होती है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, किसी स्तर संचालन क्षेत्र के लिए किस डीसी मोटर के गुणदोष किसी थ्री फेज इंडक्शन मोटर के समान होती है? किसी स्तर संचालन क्षेत्र के लिए किस डीसी मोटर को गुणदोष किसी थ्री फेज इंडक्शन मोटर के समान होते हैं? ऑप्शन ए दे रखा है डीसी शंट मोटर, बी दे रखा है DC series motor, D C दे रखा है DC cumulative compound motor, D दे रखा है DC differential compound motor, E दे रखा सी और डी दोनों। तो कौन सा करेक्ट आंसर होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा DC shunt motor. Correct answer क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, जब एक थ्री फेज इंडक्शन मोटर का रोटर तुल्यकालिक गति से चलता है तो रोटर की आवृत्ति बन जाएगी, क्या बन जाएगी? ऑप्शन ए शून्य, बी दे रखा है आपूर्ति आवृत्ति के आदि, सी दे रखा है आपूर्ति आवृत्ति के दुगने, डी दे रखा है आपूर्ति आवृत्ति के समान, ई दे रखा है बहुत उच्च। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शून्य। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन दे रखा है, एकल कला प्रेरण मोटर में सहायक घुमाव को उपयोग करने का क्या उद्देश्य है? एकल कला प्रेरण मोटर होती है उसमें सहायक घुमाव को उपयोग करने का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? ऑप्शन ए दे रखा उल्टता नियमन विकसित करना, बी दे रखा गति को बढ़ाना, सी दे रखा प्रारंभिक बलागुण को विकसित करना, डी दे रखा शक्ति गुणांक बढ़ाना, ई दे रखा शक्ति घटक को कम करना। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। क्या होगा? प्रारंभिक बलागुण को विकसित करना, प्रारंभिक टॉर्क को विकसित करना ही इसका मुख्य उद्देश्य होता है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से क्या तुल्यकालिक मोटरों के लाभ है? इनमें से क्या तुल्यकालिक मोटरों के लाभ है? ऑप्शन ए दे रखा यह अपने आप प्रारंभ नहीं होती है, ऑप्शन बी दे रखा यह भार के निरपेक्ष नियत गति बनाए रखती है, ऑप्शन सी दे रखा यह किसी भी शक्ति घटक के अंतर्गत संचालित होती है, डी दे रखा यह अधिक कार्यदक्ष होती है, ई दे रखा इन सब। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इन सब, इस उपरोक्त सभी इसका करेक्ट आंसर होगा। अर्थात यह अपने आप प्रारंभ नहीं होती है, यह भी सही है। यह भार के निरपेक्ष नियत गति बनाए रखती है, यह भी सही होगा। यह किसी भी शक्ति घटक के अंतर्गत संचालित होती है, अर्थात लेगिंग, लीडिंग व इकाई तीनों पावर फैक्टर पर कार्य करती है, यह भी सही है। ऑप्शन डी दे रखा है यह अधिक कार्यदक्ष होती है, यह भी सही है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, राइट आंसर होगा ऑप्शन ई। अगला क्वेश्चन दोस्तों अगला क्वेश्चन दे रखा है, डैश को कम करने के लिए एक तीन कला प्रेरण मोटर के स्टेटर क्रोड को परतदार क्यों किया जाता है? क्यों किया जाता है? हिस्टेरिसिस ह्रास, कॉपर हानि, एडी करंट हानि, लो हानि या ए और बी दोनों। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एडी करंट हानि को कम करने के लिए परतदार किया जाता है। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, इंडक्शन मोटर के स्टेपलेस गति नियंत्रण के लिए निम्नलिखित में से कौन सी विधि को प्रयुक्त किया जा सकता है? ऑप्शन ए दे रखा है रोटर परिपथ में ईएमएफ अंतक्षेपण, बी दे रखा है ध्रुवों की संख्या को परिवर्तित करना, सी दे रखा है कैस्केड संचालन, डी दे रखा है रोटर भुजा पर बाह्य प्रतिरोध को संयोजित करना, ई दे रखा है स्टेटर परिपथ में रियोस्टेट को संयोजित करना। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, ध्रुवों की संख्या को परिवर्तित करना। राइट आंसर क्या होगा? Option number B. अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है डीसी मोटर के क्षेत्र कमजोर होना डैश के रूप में भी जाना जाता है। डीसी मोटर के क्षेत्र कमजोर होना किस रूप में जाना जाता है? नियत विद्युत धारा नियंत्रण विधि, बी दे रखा है नियत वोल्टता नियंत्रण विधि, सी दे रखा है नियत आवर्ती नियंत्रण विधि, डी दे रखा है नियत शक्ति नियंत्रण विधि, ई दे रखा है नियत बलागुण नियंत्रण विधि। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नियत शक्ति नियंत्रण विधि। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी। अगला क्वेश्चन, स्विनबर्न परीक्षण में डीसी मोटर को किस पर संचालित किया जाता है? नो लोड पर, फुल लोड पर, ऑफ लोड पर, कोई लोड पर नहीं, या बी और सी दोनों। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नो लोड पर। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ये। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है स्थायी चुंबकों के उपयोग द्वारा तुल्यकालिक मोटर के लिए चुंबकीय क्षेत्र किससे निर्मित होता है? ऑप्शन ए दे रखा है नियोडीमियम बोरोन लोह से, ऑप्शन बी दे रखा है समारोह कोबाल्ट से, सी दे रखा है फेराइड से, डी दे रखा है उच्च कार्बन इस्पात से, ई दे रखा है केवल ए बी और सी। तो कौन सा करेक्ट आंसर होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई, केवल ए बी और सी। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए बी और सी। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ई। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है दिया गया चित्र निम्न में से कौन से घुमावों को इंगित करता है? यह कौन से घुमावों को इंगित करता है? स्किन घुमाव, स्क्यू कुंडल घुमाव, इनवाल्यूट कुंडल घुमाव, हीरा कुंडलन घुमाव, बास्केट घुमाव। तो कौन से घुमाव को इंगित करता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका राइट आंसर हो जाएगा स्क्रू कुंडल घुमाव। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है टेप रिकॉर्डर निम्नलिखित में से कौन सा मोटर प्रयुक्त किया जाता है? टेप रिकॉर्डर में कौन सा मोटर प्रयुक्त किया जाता है? Reluctance motor, hysteresis motor, shaded pole motor, servo motor या इन सब। तो करेक्ट आंसर क्या होगा फटाफट से बताइए। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हिस्टेरेसिस मोटर। करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन, एसी स्टेटर घुमाव पर निरंतरता परीक्षण के दौरान श्रृंखला में जुड़े हुए परीक्षण लैंप की रहते हैं यदि घुमाव में खुला परिपथ है। ऑप्शन ए दे रखा है अंधकार में पूर्ण प्रकाशमान, कम प्रकाशमान, अदीप्त, या तो सी या डी। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अंधकार में। करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ई। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा है आर्मेचर खांचों की संख्या के संदर्भ में दो आसन्न विपरीत ध्रुवों के बीच की दूरी होती है। ध्रुव पिच, कुंडलन स्पेन, कम्यूटेटर पिच, कुंडलन थ्रो या कुंडलन लंबाई। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ध्रुव पिच। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा बिना भार पर डीसी श्रेणी मोटर को प्रारंभ नहीं करना चाहिए क्योंकि ऑप्शन ए दे रखा है प्रारंभिक बलागुण विकसित नहीं होगा। ऑप्शन बी दे रखा है बिना भार के प्रारंभ होने में असफल होगी। ऑप्शन सी दे रखा है खतरनाक उच्च गति पर संचालित होगी। डी दे रखा है पर्याप्त बलागुण उत्पन्न किए बिना ही अधिक विद्युत धारा को खींचेगी। ई दे रखा है स्टेटर घुमाव को जला देगी। तो कौन सा करेक्ट आंसर होगा? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट से बताइए। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा खतरनाक उच्च गति पर संचालित होगी। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी। अगला क्वेश्चन, स्विनबर्न परीक्षण के दौरान लोहानी को क्या माना जाता है? नगण्य, स्थिर, शून्य, परिवर्तनशील या एकक। तो करेक्ट आंसर क्या होगा उनचास का? इसका राइट आंसर हो जाएगा स्थिर माना जाता है। करेक्ट आंसर क्या होगा? स्थिर माना जाता है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन दे रखा डीसी मोटर में एक दिशीय बलागुण को किसकी सहायता से उत्पन्न किया जाता है? स्लिप वलय, ब्रश, कम्यूटेटर, बी और सी दोनों या थायरिस्टर नियंत्रक। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी और सी दोनों, अर्थात ब्रश व कम्यूटेटर की सहायता से उत्पन्न किया जाता है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिए। इसका भाग अगला जल्दी करेंगे। Thank you.